तो दोस्तों अगर आप भी अपने movie quick app में अपना vpa create कर रहे हो और आपके सामने इस तरह का error आ जा रहा है या फिर कोई भी error आ जा रहा है आप vpa create नहीं कर पा रहे हो तो आप आज की इस वीडियो को बिल्कुल भी skip मत करना क्योंकि इस वीडियो में मैं आपकी यह वाली problem solve कर पाओगे तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा अगर आप में movie quick app में अपना vpa create कर रहे हो और आपके सामने error आ जा रहा है तो आपको क्या करना है आपको सब कुछ back कर देना है और उसके बाद आपको फिर से सुरू से try करना है आपको manage पे click करना है start now पे click क बाद यहाँ से आपको अपना bank select कर लेना है उसके बाद यहाँ पे अपना vpa डाल के continue पे click कर देना है उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो फिर से हमारे सामने वही error आ चुका है फिर से दोस्तों हमको वही करना है सब कुछ back कर देना है उसके बाद सुर फर से हमको सब कुछ back कर देना है उसके बाद manage पर क्लिक करना है start now पर किलिक करना है bank पला स्रेट कर लेना है उसके बाद यहाँ पर फिर से अपना वी पीए डाल देना है continue पर क्लिक करेंग स्विकते हैं तो दोस्तो अगर आपके भी movie quick app में ऐसी कोई problem है आपके vpa create करने पर error आ रहा है तो आप ऐसे करके अपनी problem को solve कर सकते हो और बहुत ही आसानी से अपना vpa create कर सकते हो दोस्तो आप ये ध्यान रखना कि आप जो ये try करो आप सुबा सुबा ही कर लेना क्योंकि दिन में जो है network काफी busy रहता है जिससे के error जादा आएगा आपकी vpa create करने में आपको problem जादा होगी तो आप try करना कि आप सुबा सुबा ही try कर लेना तो आपका successfully vpa create हो जाएगा क्योंकि मैं आपको इस चैनल पर ऐसे ही वीडियो जो है देता रहता हूँ फिलाल अचके इस वीडियो में इतना है अंगली वीडियो में एक और ने टोपिक के साथ तब तक के लिए जाए हैं वन्ने मातरम love you all